आज के इस महकते हुए video में चर्चा होगी अपनी बहुत खुशबूदार। <laughs> अरे भाई, चर्चा खुशबूदार क्यों नहीं होगी? जब खुशबूदार पौधा है तो चर्चा भी खुशबूदार हो ही जाएगी ना। पहचान लिया ना, रात की रानी। एक पौधा आपके पूरे गार्डन को खुशबू से भर देगा। पर आज यहाँ पर समस्या थोड़ी सी गंभीर है। अब आप लोग सच सच बताइएगा कि किस किस के रात रानी के पौधे में खुशबू नहीं आती। कमेंट के द्वारा आप ज़रूर बताइएगा। नमस्कार, Wasty Besty पर आज आप सभी लोगों का ढेर सारा स्वागत एक खूबसूरत से महकते हुए पौधे के साथ, रात की रानी। हालांकि बहुत हार्डी पौधा है, आपने एक बार लगा लिया तो बस छुट्टी। मेरा पौधा जो आप देख रहे हैं ना, पाँच साल पुराना पौधा, और इन पाँच सालों के दरमियान मैंने इसको दो बार रीपॉट किया और बहुत इतनी तेज़ी से फूलता है। हालांकि आप में से जो लोग परिचित हैं मेरे गार्डन से तो उन सभी लोगों को पता है कि मेरे गार्डन में कितनी कम जगह में मैंने ढेर सारे पौधों को बस किसी तरह ठूस ठूस के रखा हुआ है। तो मेरे केस में तो इस पौधे की कोई ख़ास देखभाल हो ही नहीं पाती है और शायद ज़रूरत भी नहीं है इस तरह के पौधों को। और यहाँ पर आपको धूप भी खूब खिली खिली नज़र आ रही होगी। सुबह दस बजे का वक्त है तो जाहिर है कि इस पौधे को आप धूप में ही रखेंगे। अगर आपकी बालकनी में धूप नहीं आती है तो आप इस तरह के पौधे मत लगाइए, क्योंकि कुछ पौधे होते हैं जिनको धूप में ही खिलना होता है और धूप इनके लिए बेहद ज़रूरी होती है, है ना। खूब सारी इसमें दिन भर की धूप मिलती है और बस मस्त रहता है पौधा। अब देखिए, थोड़ा सा आपको पॉट का साइज़ भी दिखाती हूँ। पॉट का साइज़ मेरा थोड़ा सा बड़ा है, लगभग सोलह इंच का तो रहा होगा गमला, बहुत ज़्यादा पक्का तो नहीं बता सकती हूँ, पर हाँ गमले का साइज़ काफ़ी बड़ा है, सोलह या सोलह से ऊपर भी हो सकता है। तो आप जब भी इस तरह का पौधा लगाएं तो उसके लिए थोड़ा सा बड़ा गमला चुनेंगे तो बार-बार आप रीपॉटिंग से बच जाएंगे, क्योंकि जड़ें फैलेंगी। छोटा गमला होगा तो बार-बार आपको रीपॉट करना पड़ेगा। अब सबसे बड़ी समस्या इस पौधे के बारे में जो निकल के आई वो ये कि इस पौधे में फूल तो खिलते हैं पर खुशबू नहीं होती उन फूलों में। और ये सवाल एक बार नहीं कई बार पूछा गया। पिछले साल भी मैं बस video बनाते बनाते रह गई थी, पर इस बार फिर अभी जब हेमलता कोटवानी जी ने ये सवाल पूछा तो जी किया कि नहीं, इस video की ज़रूरत तो बहुत पहले से थी। देखिए, <laughs> जब मैं उनको जवाब देती हूँ कि भाई रात की रानी है, रात में खुशबू बिखेरेगा, अगर दिन में खुशबू बिखेरता तो दिन की रानी नाम होता है ना। और दो तीन दिन बाद इनका रिजल्ट भी सामने पेश हो गया कि भाई इन्होंने जगह बदली और इनका पूरा घर खुशबू से भर गया।
और हकीकत यही है। आप देखिए मैंने इस गमले को कहाँ पे रखा है, जहाँ से मेरे परमानेंट प्लांट्स शुरू होते हैं ना, सबसे पहले नंबर पर मैंने इसी को रखा है। बाकी बोगनवेलिया, मधुमालती ये सारे ना उस साइड किनारे पे मैंने रखे, क्योंकि इस पौधे में जब फूल खिलते हैं तो इसकी खुशबू मुझे अंदर तक फील करनी होती है, तो मैंने सबसे किनारे पे रखा है जिससे कि इसकी खुशबू रोड के साइड ना जाके मेरे अंदर तक ज़्यादा आए। और यही तरीका होता है इस पौधे से ज़्यादा खुशबू लेने का, क्योंकि मच्छरों की वजह से हम लोग खिड़की दरवाजे बंद रखते हैं और हमें एहसास ही नहीं हो पाता कि इस पौधे ने कितनी खुशबू बिखेरी। सुबह छः बजे आप गार्डन में जाएंगे तो छः बजे तक इन फूलों की खुशबू आपके गार्डन में भरी होगी, यानी कि रात में आठ नौ बजे से लेके सुबह के छः बजे तक आप इन फूलों की खुशबू का आनंद उठा सकते हैं। पर होता क्या है कि जब हम लोग गार्डन में सुबह जाते हैं सात आठ बजे, तब तक तो ये बेचारे खुशबू उड़ा उड़ा के परेशान हो चुके होते हैं, यानी कि थक चुके होते हैं, फिर कहाँ से खुशबू आएगी। बस यही एक छोटा सा कारण है कि आपको लगता है कि इस रात की रानी के पौधे में खुशबू नहीं आ रही है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। खुशबू देने का इनका एक वक्त तय है, उसी तय वक्त पर ये ढेर सारी खुशबू देते हैं। आप कभी एहसास करके देखिए, रात के वक्त गार्डन में जाइए, आपका दिल और दिमाग दोनों बिल्कुल ताज़े हो जाएंगे। तो अब अगर आपके आसपास भी या, या फिर आपके किसी अपने को कोई ऐसी समस्या है कि भाई रात की रानी के पौधे में खुशबू नहीं आती, तो आप उनको कारण बताइए, भाई बहुत महकता है पर रात में महकता है क्योंकि रात की रानी है, दिन में महकता तो दिन की रानी नाम होता ना। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करते हुए जाइएगा, चैनल की घंटी अभी तक नहीं बजाई तो वो भी बजा दीजिए और साथ ही साथ ऑल वाला बटन भी। जल्दी मिलती हूँ किसी अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।